नमस्कार फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? मैं आप लोगों के लिए आज लेकर आई हूँ बहुत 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 ज़्यादा healthy है रेसिपी। ये रेसिपी आप लोग घर में ज़रूर बनाइए। बच्चे, बूढ़े, बुज़ुर्ग सभी लोग खाने में बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, healthy है। इसको आप बना के दे सकते हैं। देखिए मैंने यहाँ पर ले लिया है दो कटोरी भर कर के मखाने। इसको हम भून लेंगे। ये calcium calcium के लिए बहुत ही अच्छा है, बोन स्ट्रॉन्ग करने के लिए। ये हम बच्चे लोगों को भी दे सकते हैं, बुज़ुर्ग को भी। ये बहुत ही healthy होता है। तो ये ठंड के दिन में या गर्मी के दिन में हम किस टाइम में भी, भी खा सकते हैं इसको। तो देखिए इस तरह से भून जाना चाहिए, जैसे कि हाथ में ऐसे क्रश कर रही हूँ तो ये देखिए पूरा टूट जा रहा है। और मैंने ले लिया है यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स, बहुत सारे ड्राई फ्रूट्स। इसको मैं फ्लिपकार्ट से मंगाई थी, तो इसको भी हम भून लेंगे। इसमें जो है मिश्री भी है, देखिए इसमें छोटा छोटा मिश्री का दाना है और बाकी सारे ड्राई फ्रूट्स है। इसको भी हम भून लेंगे अच्छे से। और ये भूनने के बाद हम इसमें देखिए अब मैं एक कटोरी ले लिया है इसमें चना, और वो जो छोटा छोटा चना होता है वही वाला मैंने लिया है, बड़ा चना मैंने नहीं लिया है। ये छोटा दाना वाला वो जो चना है इसी को मैंने ले लिया। इसको भी हम भून लेंगे। और इसको भूनने के बाद अब देखिए मैंने यहाँ पर बादाम ले लिया है, जो पिस्ता बादाम एक कटोरी, तो इसको भी हम इसी तरह से भून लेंगे। ये भी calcium के लिए अच्छा है, सेहत के लिए बहुत ही अच्छा है ये रेसिपी। ये आप ज़रूर बना सकते हैं घर में। और यहाँ पर मैंने मूंगफली दाना एक कटोरी भर कर ले लिया है, इसको भी हम भून लेंगे। और इसमें छिक्कल है, इसको हाथ में हम क्रश कर देंगे तो ये भूनने के बाद ये ऐसे निकल जाएगा। अब हम काजू भून लेंगे और काजू भूनने के बाद अब हम इसमें अखरोट भून लेंगे। थोड़ा सा मैंने अखरोट ले लिया है, इसको भी हम भून लेंगे। अब देखिए हमारा सारा ड्राई फ्रूट्स अब भून गया है। अब हम इसको एक ग्राइंडर जार में हम इसको ग्राइंडिंग कर लेंगे अच्छे से। देखिए मैंने पहले मखाने, इसको देखिए कितना बारीक बारीक ग्राइंडिंग कर लिया है। बाकी इसमें मिक्स वाला ड्राई फ्रूट्स जो भून के रखा हुआ था तो इसी को मैं इसमें डाल दूँगी। चना, छोटा दाना वाला जो चना है इसको भी हम डाल डाल करके इसको ग्राइंडिंग कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पर काजू बादाम, पिस्ता बादाम, यही सब हम मूंगफली दाना इसको भी ग्राइंडिंग कर लेंगे। ग्राइंडिंग करने के बाद इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद ये ना ठंड के दिन में बच्चे लोगों को दीजिए, बुज़ुर्ग को, ये बहुत ही healthy है। इसमें बहुत ही calcium है और ये बहुत ही हेल्पफुल है हमारे शरीर के लिए। देखिए मैं ये डिब्बा भर करके एक रख दे रही हूँ। एक डब्बा मेरा इतना कम दाने में अब इतना ज़्यादा हमारा भर गया है, बन गया है पाउडर। इसको दूध के साथ हम मिलके मिला करके बच्चे को दे सकते हैं, सभी लोग खा सकते हैं इसको। मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो आप लाइक, Share एंड subscribe कीजिए। Thank you.